नवस्कार दोस्तो आज की खबर कुछ खास होने वाली है क्योंकि दोस्तो आज की जो खबर है वो बिटिस के पीएम रिशी सुनक और उनकी सासुमा सिध्धा मूर्थी के बारे में हैं तो दोस्तो इस खबर को पूरा जानने के लिए बने रही है हमारे साथ वीडियो के अंतर पाएगा इसके लिए आप में मजबूती एक्षा सकती होनी चाहिए अगर आप अच्छा काम कर रहे हैं तो पावर और मनी के पीछे मत भागिए सुदामूर्ती रविबार को जैपुर लिटरेचर फेस्टिवल जे एल एफ में एक सेसन में बोल रही थी और साथ ही उन्होंने सुदामूर्ती ने राजनीती और जे एल एफ के मोगल टेंट बिवात पर कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया है दरसल सुदामूर्ती ने दावान रिशी सुनक के विटेन के प्रधान मंत्री बनने पर कहा इससे मेरे जीवन पर कोई खास प्रवाव नहीं पड़ा है इस ज सुदामूर्ती ने कहा मैं इस मामले में कुछ नहीं कह सकती क्योंकि मेरे खुद के बच्चे भी बिदेश में शेटल है कोई बच्चा बिदेश जाकर पढ़े ये नौकडी करे इस मामले में उसके परवार को ही थैसला लेना होता है उन्होंने कहा कि वस यह कहना चाहती हू कि बच्चे जहां भी हो उन्हें भारतिय कल्चर की जानकारी होनी चाहिए अगर बिदेश में बच्चे होगे तो मुस्किल होता है यही जीवन चक्र है मेरे लिए भारत में रहना और भारतिय होना गर्व की बात है और साथी शुदामूर्ती ने कहा कि कॉरोना के बाद इंसा पाइरे करeh– जानकारी दूरते हैं जो किंडल पर जानकारी नहीं धूरते वो विकईपीडिया पर रूरते हैं आम लोगों की नौलेज इकठक्टर करने की आदत अब भी वरकरार है तरीका बदल गया है इसके साथ ही दोस्तों एक ख़वर बहुत ही जादा बाइरल हो रही है जिसमें बागिश्वर वाले बाबा जी को धीरन सास्त्री जी को धौंगी बताये जा रहा है दोस्तों उनकी वीडियो की कुछ क्लिप निकाल कर उन कई लोग उनका वयकोड कर रहे हैं दोस्तों जैसे कि उनका वयकोड हो रहा है लेकिन जो वीडियो आज हम आपके सामने लेकर आए हैं क्या इनका भी वयकोड होगा जा इनको भी ऐसे ही निव चैनल अपने स्टूडियो में बुलाएंगे और इनका इंटर्व्यू लेंगे दोस्तों आज के लिए बस इतना ही कैसी लगी आपको यह खबर जल्दी से जल्दी हमें कमेंट करके बताइए और दोस्तों कमेंट करके भी बताइए कि अगली वीडियो आपको इत्यास के किस टोपिक पर चाहिए अगर आपने अमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी वजा दीजिए जिससे की ऐसी खबरें आप तक सबसे पहली पहुँचें जै हिंद दोस्तों जै भारत जै हिंद की सेना